जिनाभाजपाद्यक्ष विवेक बंटी साहू ने की समाधान की पहल कोचिंग वालों के लिए की कलेक्टर से चर्चा पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गे अटल जी की जहनती पर हुंगे विविद आयोजन सुशासन दिवस पर हुआ शपत ग्रहेंड दिव्यांकी समस्य सुनने बाहर परिसर में पहुँची एडियम रानी बाटर शीग्र समाधान के लिए किया आश्वस्त और क्रिस्मस पर्व की खुश्यों में च्छाई रौनक लोबल नेटवर्ग का रहल है और परिसर में बरस रही प्रभू करपा नमस्कार आपका स्वागात सिटियल चल में और तमाम खबरों को लिए मैं हूँ शेख नावेद आईए अब देखिन खबरों को विस्तार से पूर प्रधान मंत्री स्वर्गे अटल बिहारी वाजपई की जनती सुशासन दिवस के रूप में मनाई जाती है देश के सर्वमान ने लोगप्रिय जननायक स्वर्गे अटल जी को याद करते हुए जिला प्रशासन ने सुशासन की शपत ग्रहिन की जबाब देर बनाने के लिए हर संभव प्रयास करशा रहूँगा रुदेश के नागरिकों के जीवन स्तर में उठार लाने के दच्पर रहूँगा जिला भाजपा अध्यक्ष विवेक बंटी साहू ने कोचिंग संचालकों की समस्या गंभीरता से सुनी और समाधान के लिए कलेक्टर सौरप सुमन से चर्चा कर शीघ्र समाधान की मांग की है तो कोचिंग होने है था जिए तो सजाय बड़े परिशान है और बच्टों के बोड़े गाम भी आए है तो वह उप्च्वारा जेले के सभी कोचिंग संचालक बड़े को लेकर शबसे चालब हुआ है तब से इनका सभी कोचिंग क्लासेस बंद थी और इनके आए के साधन भी सरे बंद हो गए थे तो बड़े इनको परिशानी हो रही थी अज मैंने सभी कोचिंग वालों के साथ मिल करके सेफ Ludhakr Alle Dry…. इनकी परिशानी के साथ जो परिच्छाइँ हैं उनके बच्चों को पढ़ने में भी साथ अप्राम दोगा हूं प्रसासन का बंटी वहिया का धन्यवाद करते हैं परमपिता परमेश्वर की क्रपा अनुकंपा और अनुग्रह इंसानियत को प्रभु ईशु के रूप में प्राप्त हुई शमा, दया, सहजीवन और विश्वास का संदेश लेकर पावन पर्व क्रिसमस आया है और पर्व की खुशियां प्रभु ईशु का शुभाशीश बन कर च्छाई नजर आ रही है ग्लोबल नेटवर्क का रियाले परिसर एवं कंपनी के मैनेजिंग डारेक्टर अशुक चौकसे का निवास सुन्दर प्रकाश सज्जा से पर्व के स्वागत में तयार है ये शुम से तेरे जैसा है कोई नहीं तेरे चर्णों में जुकी आसमा और माई माँगा है जमी ये शुम से तेरे जैसा है कोई नहीं तेरे चर्णों में जुकी आसमा और माई माँगा है जमी हम गाहे हो जैना तुम राजाओं का है राजा तेरी महीवा हो जैना तुम राजाओं का है राजाओं तेरी महीवा हो जैना तु है प्रभू हमा राजाओं यारे पिता तुने हम से इतना प्या किया हमें बेटे को तुरबा किया यारे पिता तुने हम से इतना प्या किया हमें बापों से सुनाने को अपने बेटे को तुरबा किया हम गाए हो से राजाओं का है राजाओं का है राजाओं तु है प्रभू हमारा खुडाओं हम गाए हो से राजाओं का है राजाओं ग्लोबल नेटवर्क के मैनेजिंग डारेक्टर समाच से भी स्पिरिच्वल हीलर अशोग चौकसे ने सभी को क्रिसमस पर्व की बधाई देते हुए विश्व शांती एवं विश्व स्वास्त की कामना की है पर्मेश्वर पिता पर्मेश्वर पुत्र और पर्मेश्वर पवितर आत्मा के नाम से सारे नगरवासियों का मैं अभी नंदन करता हूँ क्रिसमस के इस सुआउसर पर पर्मेश्वर से मेरी पूरे जिले के लोगों के लिए सहर के लोगों के लिए प्रदेश के लिए देश के लिए दुनिया के लिए एक ही प्रातना है कि पर्मेश्वर हम जहां रहें सांती प्रेम और भाईचारे के साथ एक दूसरे को इस भारत देश के दौरा पहचान दें और दुनिया में इसी भाईचारा के कारण हम जाने जाते हैं और जाने जाते रहेंगे परमेश्वर का धन्यवाद है कि आज के दिन ईश्व मसी इस प्रत्वी पर जन्म लेते हैं छोटी सी चर्नी में चर्नी का मतलब है जहां गौसाला होती है गाएं बनती हैं उस चर्नी में वो उत्पन हुए कि पूरे समाज के लिए एक मसी जीवन जीते हुए वो पूरी दुनिया में मसी का प्रचार करते हुए पूरी दुनिया को प्रेम, सदभाओ, मेल मिलाब, भाईचारा और सांती और सोहदरता के साथ एक ऐसा पेगाम दिया है जो आप और हमारे लिए ताज जिन्दगी जब तक प्रत्वी पे हमारी सांसे हैं बना हुआ है मैं कोटी-कोटी धन्यवाद करते हुए सब को आज के दिन, आज के सू अउसर पर बहुत-बहुत बदाई देता हूँ पर्व की खुशियों में मसी समुदाय में घरो घर उत्सा और उल्लास चाया है चर्च में धार्मिक अनुष्ठानों का ख्रम प्रारंब हो चुका है जोती को दिन ही दिन में चंबाना है क्योंकि धूईत आग्मान के लिए तयार होना है आप उसका जो आग्मान होगा वो मर्यव की कोग से यूसफ के घर में नहीं होगा प्रियो जोती हमें जीवन देती है जो जीवन इश्वमसी में है वो जीवन बेरे और आपके अंदर में है जोती हमें प्रोग सामय देती है जब हमें ये कमिटमेंट देता हमें ये निश्चे कराता है कि मत डर मैं के लिए साथ हूँ यह करणना जबास नहीं गुजान शिकाष hipp..., जबान कर दधिंता है जबाधि cumpl능 जबाधि कर एक हो को साफ़ ni नोग उनकड़त, को अचे नहीं? जबार हुआार्प की जोर्दight है सब्सक्या की जबादि पिलादध उसका नाम अजब रिष्टी करने पाला परा परात्रमी पर विश्वर्ट अनंकाय का प्रता और चांती का अगाज को अगोई मस्की प्रभुवर नूँ चाप्टर दूँ परससे लेमेना अविक्र और अटल आशिश को जेगू लाग अगाज करने पर नदे का तरह करने करना तो सवेब भावा तेरी द्याइना टेरी आशिश इना तो चांती को जानी होगे काज ने परवेश्कत की महिए और विछ वी पर उन मनष्वे पे जिस से वो प्रसंद है शाती हो आगाज में फर्मेशों की महिमाँ प्रजे पर उन मनश्यों के जिनसे प्रशा को रहा है, शाहती हो। कलेक्टर सौरप सुमन ने आज शासन की जनकल्यानकारी योजनाओं के सफल क्रियान वयन के लिए जनपज स्तरिय समीक्षा बैठक ली। अगर सब्सक्राइब निकाल पाएंगे जब हम एक एक केस को देखेंगे और वूर्ट अगर तस्दीक कर पाएंगे कि नहीं ये खारिज नहीं होगा था, वहम तो पहली रिजेक्टर तो केस तरिजेक्शन वाले अगर आप ज्यादा रिहां से फक्राइब लगाओगे, तो आपके स्तर पर ही एक बेसिक सैंक्शनिंग के लाइक चेक्खा जाएगा, क्या सैंक्शनिंग होना है। सेटी अलजल की खबरों की श्रंखला में अब वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद फिर लोटेंगे कुछ अन्ने खबरों के साथ। स्पेशलाइस डॉक्टर और सारी मेडिकल फेसिलिटीज घर पे पाने के लिए डाइल करें 739-00-00-739 ये 24 आर एमर्जंसी निंबर है और इस नंबर पर सेवा निशुल्क है और हॉस्पिटल में भी सेवा इस नंबर से उपलब्द है बिमारी हो कोई भी डॉक्टर 24 है ना स्पेशलाइस डॉक्टर और सारी मेडिकल फेसिलिटीज घर पे पाने के लिए डाइल करें 739-00-00-739 ये 24 आर एमर्जंसी नंबर है और इस नंबर पर सेवा निशुल्क है और हॉस्पिटल में भी सेवा इस नंबर से उपलब्द है कुसुम IVF नन है कदम अब आपके आंगन में मा बनने के सपने को अब करे साकार कुसुम IVF के साथ नहीं संतान नंपत्ति को अब बड़े शहर की ओर जाने की आवशक्ता नहीं क्योंकि अब आपके शहर छिनवाड़ा में ही उपलब्द है मैट्रो शहर जैसे सारी सुविध कुसुम IVF में उत्तर प्रदेश में IVF के सरवादिक सफलतम परिणाम देने बली डॉक्टर इवं कानपूर की सुप्रसित ने संतानता निवारन विशेशग डॉक्टर राशी मिश्रा इवं उनकी अनुभवी टीम शिवानी होस्पिटल एड आईवीएफ अब देने के लिए उपलब्द हैं रेजिस्ट्रेशन है कुसुम IVF फांडे नर्सिंग हों नियर पोला ग्राउंड चिंदवाड़ा ब्रेक के बाद सेटील चल में आपका एक बार फिर स्वागत है गुणवाना गर्तंत्र पार्टी ने आज महामहिम राश्ट्रपती के नाम ग हमारी मांगे गुणवाना गर्तंत्र पार्टी ने अपना ग्यापन कलेक्टर महदे को राजिपाल जी के नाम से सौपा हुआ है और साती हम जो मह बढ़तीवी महंगाई उसमें शरकार को यह कहना चाहते है कि इसमें आम जन जीवन जो है बहुत बुरी तरीके से प्रभाव सर्व ब्रहमन एवं पुजारी संगठन ने प्रशासन को ग्यापन सौपकर आक्रोश की वजह जाहिर की है जए परसुराव.... एकता जिन्दा वाड़ जातिवाद का मुद्दा बना करके ब्रहमन वाद सब्द का यूज करके पॉंप्लेट छपवाया गया है सोसर में कल आयोजन होना है मनु इसमृति का देहन किया गया इसका यह आयोजन मनाया जा रहा है मेरा कहने का मतलब यह है हमारा संगषन समस्त ब्रहामल संगठन यहाँ पर उपस्ते से अखिल भारती ब्रहामल पुरोःत विप्र संगठन और अखिल भारती संत पुजारी सम्मि सब के सब संगठनिया उपस्तित हुए हैं क्या ये ब्रहम्मलवाद से ऐसी सामाजिक टिपणी करना उचित है क्या है ऐसे लोगों को आसामाजिक ता का दर्जा देना चाहिए क्योंकि कारण ये है कि हम सभी लोगों को साथ में लेकर के चलने की भावना से कारे करते हैं ग्रहम्मलवाद सामाज सामाज को तोलने के काम करने हैं कि संभीधान इसकी जाजद देता है उससी कारेक्रम निरस्थ कौह लीडियो बनना चैए अगर ब्रहमन के खिलाप कोई कुछ बूलता है तो इसका एक्षन सरकार को लेना चाहिए इसी क्रम में हम कलेक्टर महुदक पास आए है एस्टी सहाब के पास आए है अगर हमारी सुनवाई नहीं होती है तो हमें भी स्वतंतर किया जाए हम भी ऐसी टिपपड़ी करेंगे स्वयम परिसर में पहुचकर दिव्यांग की समस्यां सुनी और यथा संभव त्वरित समाधान के लिए आश्वस्त किया पाता लेस्ट मौलावाड नंबर 19 का निवासी हूं यहां पे मेरा रहना है आज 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 और पीछे वाले तीनों में को 25-30 साल से परसांद करके रखा परसानी जे है कि पीछे मेरी पानी जाता है 25 साल से जा रहा है इनोंने बंद करके रखा है मनों सयाम है मैं आपको अपनी गौण की धारा में बंद करवा दूँगा यह यह रमकी शिकाइट करेगी मैं हर वार सिकाइट की नेगम में की अधिकारी आया उनके प्रक्ष्ण बात करके साइन लेके चला गया साइन लिए यहांने वाहिल बंद दस वर्सों से परसान पहल आपके जाते हैं उपर का पानी गेड़ता उनाली का वहीं जगा रोग लिया इसे गडर का पानी उसका वहीं दाल रहा है वहीं मेरी घर के अंदर आ रहा है मेरे पूजा इस्थल मकान में इन सभी समच्च्चाओं को देखते हो अनों कोई निदाकरन नहीं किया अगर आज बातसे और कलेक्टर हुआ है अगर इनके प्रक्षें बात कर साकतों अनर मेरा नहीं समय समच्चा का समधानों से परता से परिसान नो से आपको ना मेरे चल रहा हुआ आपको कि ले कृझेज़ा है सब्सक्राइब करके रखा हुए सामने बाजी वालों ने जहां से आगा जाता हूं बाढ़ दरोगने वहां खुदाई कर दी एक तने करेंगा कैसे होगा और किसने दिन में होगा SC ST OBC एकता महासभा महिला मूर्चा ने आज व्रधाश्रा में निशल्क स्वास्त शिवर का आयोजन किया शिवर में दवाय और कंबल भी निशल्क वितरित किये गए आज विद्वाश्रा ने यू अबकर विद्वाश्रा ने तो चाहिए अच्छा लगाए नियों फिर्वेनल नाज आज अविए हमका एक ताव करेंगे तापता वाले हमक्यानों स्रीमेटी तरिशा सूरवंशी चिन्वाड़ा से हो हम लोग हमारे संगटन के ओर से यहां पर हम लोग ने व्रद्धाश्रम में एक कैम्प लगाया जिसमें हमने ठंड से पीडित अभी बहुत ज्यादा ठंड पड़ रही है उनसे थोड़ी से राहत के लिए हमने लोगों को प्रोब बाटा हुआ है और हम लोग ने हल्ट कैम्प में बीपी, शूगर, जो भी हम लोगों से बन पड़ा है हमारे संगटन के ओर से जो भी जो चाहा वो हम लोग ने अच्छा करने की कोशिश कर रहे हैं और हमारा यह है कि हम पूरे देश में हमारा मितलब जो संगटने पूरे देश में जो जरुवत पीडितों लोग हैं उनको हम लोग सारी चीज़ें अबिलेबल करा सकी हैं यही हमारा संगर्टन का माहत्व है और हमारा रहे हैं पुलिस ग्राउंड में ज्यादातर यूवा विभिन प्रतियोगी परिक्षाओं में आवश्यक शारिरिक दक्ष्टा के माप दंडों के लिए एथलेटिक इवेंट्स की तैयारी करते हैं अनुभवी कोच और प्रोचसाहन प्रदान करने वाले सीनियर्स का मार्क दर्शन यूवाओं को उत्साह से भर देता है ऐसा ही नजारा उस वक्त दिखाए दिया जब यूवाओं ने श्रमदान कर शानदार लॉंग जंप पिट तैयार किया प्रीश्वर करें आप सब लोगों का बढ़िया सेलेक्शन हो जाए सब लोग आईएस आईपियस आराई बढ़िया परिशासनिक पदों के आए गोफूर्स अकाडमी डारेक्टर हमारे गोपाल धवन जी है एकस आर्मी मैंने ये बच्चों को निशुल्क शारीरिक और मांसिक शिक्षा विभिन प्रतियों की परिक्षाओं है तू उपलब्द करवाते हैं उसी तारतम में आज यहां पे बच्चों के शारीरिक प्रशिक्षान के लिए ग्राउंड तैयार किया गया है इसमें पुलिस प्रशासन का हमिशा से सहयोग पराप्ष होता रहा है और तक लगबख साथ बच्चों का चयन विभिन आर्मी पुलिस और अन्य सेवाओं में हुआ है और हमारे गोपाल जी जो है यह अनवरत इस खमात्यवा के कारे में लगे हुए हैं मैं मुक्यत है बच्चों को अंग्रे जी इंटर्व्यू वगरा की तैयारी के लिए गोफुर सगयरन के को सहयोग कर रहा हुँ अपूर में भी हमारे कप्तान साब श्री गौरतिवारी जी हमारे archite NH 하 lot arrive है प्रदीव बालमी की जी और अनेकों अधिकारियों का और प्रशासनिक का इसी बहुत की सीस नहीं ली जाती और अभी इस आपके चैनल के माध्रहम से हम यह अपील करना चाहेंगे के जो भी बच्चे किसी भी तरह की प्रीद्योगी परिक्षा की त्यारी करना चाहते हूं वो श्री गोपाल जी के लिए वाकई ये काबिले तारीष पात है नन्यवाथ मैं डॉक्टर गौरवरुरा यहीं चिन्वाडा में निवासरत हूं और गोपाल जी के इस अच्छे काम में मैं भी जो सहयोग हो सकता है वो सहयोग प्रदान करता हूं बच्चों को मारत बच्चन देता हू 102 वी पूर्णितिती महुत्सव के अंतरगत लालबाग स्थेत शेडी साई मंदर में विविद धार्मिक अनुष्ठान संपन्ध हूए स्थेती में वजुए यहिया देती वी पूर्णिती curse कर दो कर दो कर दो कर दो गाद्री धाना वाल्ड क्रमांक एक में नव निर्मित मंदर में प्राण प्रतिष्ठा समारों का शुभारं भविशुभा यात्रा से हुआ अर्ग थो बढ़े लाज़ बास हमारा बाट नम्मर एक गाडरी ढाना ग्राम पंचाज खजिरु जिसमें परमपरा से जो मूर्ती भगवान भूले नाथ की पिंडी जो परमपरा से वहीं से उच्पी है वो बहुत शमतकारी है जिसमें उनका कोई ऐसा धार ना प्रणा रहा तो जो हमने 16 मंदिर निर्मान करके और उसमें माताप पारवती शिवुजी गनेश जी हनमान जी की मूर्ती इस्तापना आज 24 2020 को हम इस्तापना करने जा रहा है जिस पर तत पर वो इंडी ऐसी चमतकारी है जो अपने मन में बिचार कर जो अदमी जाएगा उसकी मनों कामना पूरी करती है इसलिए हम मत परदेश तक के सारी योगत करवाए कार्शपवाए और सबकु बाटा है जिसक करेंगे तो आब से ही को कामी आप होगा और फ़कूर देना दूस्तों ये तो थी अब तक की तमाम खबरे और आईए अब समेठ लेते हैं इन खबरों को एक नजर में और देखते हैं सुर्खियां आई अब बंत में चलते चलते एक बार फिर नजर डालें आज की हैडलाइन्स पर जिनाभाजपा द्यक्ष विवेक बंटी साहुने की समाधान की पहल कोचिंग वालों के लिए की कलेक्टर से चर्चा पूर्व प्रधान मंत्री स्वर्गे अटल जी की जहनती पर हुंगे विविद आयोजन्स दुशासन दिवस पर हुआ शपत ग्रहन दिव्यांकी समस्या सुन्ने बाहर परिसर में पहुंची एडियम रानी बाटर शीग्र समाधान के लिए किया आश्वस्त और क्रिस्मस पर्व की खुशियों में च्छाई रौनक लोबल नेटवर्क का रियाल है और परिसर में बरस रही प्रभू कृपा सिटी अलचल की इस बुलिटिन में फिलहाल इतना ही लेकिन कुछ और नई खबरों के साथ आप से फिर होगी मुलाकात तब तक के लिए हमें और हमारी टीम को दीजिये अजाज़त नमस्कार झाल